अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, IT Professionals की तरफ से मैं आपका होस्ट Muhammad Yousaf और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम देखेंगे कि इनपुट डेकोरेट, Decorator क्या होता है और उसका क्या यूज़ है। तो दोस्तों इनपुट Decorator जो है, जब हम किसी कंपोनेंट से डाटा को रिसीव करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल पेरेंट कंपोनेंट से चाइल्ड कंपोनेंट पे डाटा रिसीव करना चाहते हैं, तो फिर हम यूज़ करते हैं इनपुट Decorator का। तो दोस्तों इनपुट का Decorator जो है ये हमारी हेल्प करता है डाटा को रिसीव करने में किसी दूसरे कंपोनेंट से। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक कंपोनेंट क्रिएट करता हूँ, N G generate component child component मैं क्रिएट करता हूँ, सॉरी चाइल्ड। तो दोस्तों ये जो कंपोनेंट है, इस कंपोनेंट पे हम डाटा रिसीव करेंगे पेरेंट कंपोनेंट से, पैरा पेरेंट कंपोनेंट से। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा जो पेरेंट कंपोनेंट है वो है app dot component dot H T M L और हमारा चाइल्ड कंपोनेंट तो चाइल्ड कंपोनेंट के नेम से ही है। तो दोस्तों अब हमने रिसीव करना है डाटा चाइल्ड पे, तो यहाँ पे हमें इनपुट Decorator का यूज़ करना होगा। तो मैं यूज़ करता हूँ एट द रेट इनपुट। तो दोस्तों ये जो Decorator है ये कोर लाइब्रेरी से इंपोर्ट होता है, तो आपने इंपोर्ट कर लेना है अगर ना करे आपका एडिटर तो। अच्छा इनपुट, उसके बाद यहाँ पे आपने लगाना है पब्लिक, और उसके बाद जो है क्योंकि हम डाटा पेरेंट से रिसीव कर रहे हैं तो यहाँ पे लगाना है पेरेंट, उसके बाद डाटा, यानी कि पेरेंट से डाटा रिसीव हो रहा है। तो दोस्तों इस तरह जो है हम जो है अपने यूज़ कर सकते हैं इनपुट Decorator का। तो दोस्तों ये एरर आ रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने ब्रैकेट्स नहीं लगाई। तो दोस्तों इस तरह जो है हम अप्लाई करेंगे। तो अब दोस्तों ये जो पेरेंट डाटा है हम इसको शो करवा सकते हैं अपने चाइल्ड पे। अभी तक हमने सिर्फ चाइल्ड पे ही काम किया है, तो हम चाइल्ड पे ये डाटा जो है शो करवा देंगे। फॉर एग्जांपल ये मैं ऊपर यहाँ पे शो करवाता हूँ चाइल्ड, चाइल्ड सेज, और उसके बाद जो मैं करली ब्रेसेस लगा के पेरेंट का जो डाटा आएगा उसे शो करवा देता हूँ। तो <clears throat> ये हमने काम किया चाइल्ड पे। तो उसके बाद अब हमें अपने जहाँ से हमने डाटा भेजना है वहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं। तो दोस्तों उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आपने जब चाइल्ड को शो करवाना है पेरेंट पे, तो पहले आपको इसका सिलेक्टर लेके उसको वहाँ पे रेंडर करवाना होगा। ये चाइल्ड का सिलेक्टर है, मैं जाता हूँ पेरेंट पे, तो पेरेंट पे जाके मैं इसे शो करवाता हूँ। यहाँ पे आपको अपना जो चाइल्ड है उसको शो करवाना है दोस्तों। तो ये अब शो हो चुका है। तो अब जो है अगर आप देखें वहाँ पे, उससे पहले दोस्तों हम जो है यहाँ पे इसका काम कंप्लीट कर देते हैं, पेरेंट से डाटा भेज देते हैं। यहाँ पे ये एक नेम है, इस नेम को मैं भेजूँगा या फिर मैं यहाँ पे सिंपल कह देता हूँ डाटा। अब ये डाटा है पेरेंट पे, तो मैं इसको हेलो कह देता हूँ।
दोस्तों ये अब हेलो वर्ल्ड जो है ये जाएगा चाइल्ड पे। तो चाइल्ड पे दोस्तों भेजने के लिए यहाँ पे हमें जो है कुछ काम करना होगा। यहाँ पे हमें लगाना है पेरेंट डाटा, और उसके बाद जो पेरेंट डाटा है एक्चुअली जो हम भेजना चाहते हैं, जो वेरिएबल है वो है डाटा। तो आप देख रहे हैं दोस्तों, मैं आपकी कन्फ्यूजन दूर करता चलूँ, ऐप एच टी एम एल पे हमारे पास डाटा पड़ा है डाटा वेरिएबल के अंदर, और ये जो पेरेंट डाटे को हम असाइन कर रहे हैं तो ये पेरेंट डाटा पड़ा है चाइल्ड पे, यहाँ पे आप देख रहे हैं चाइल्ड पे, और क-, इस हमने angular को बताया है कि ये इनपुट है, यानी कि किसी भी कंपोनेंट से ये हमें इनपुट मिलेगी, और फिर लेने के बाद हमने इसके एच टी एम एल पे इसको शो करवा दिया। तो दोस्तों अब चलते हैं एक दफ़ा इसको देखते हैं, फिर दोबारा मैं एक दफ़ा आपको समझाऊंगा ताकि आपको सही तरह से समझ आ सके। तो आप देख, देख रहे हैं कि चाइल्ड सेज हेलो। तो अब अगर मैं यहाँ पे पेरेंट पे ये चेंज कर देता हूँ वर्ड, यहाँ पे मैं कह देता हूँ हाय, तो ये अब हाय जो है ये वहाँ पे शो हो जाएगा। उससे पहले मुझे यहाँ पे जो वर्डिंग है ये सेट करनी है चाइल्ड कंपोनेंट के एच टी एम एल पे, ये सेज की स्पेलिंग हमने गलत लिखे हैं। तो ये दोस्तों अब अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कह रहा है कि चाइल्ड से हाई, यानी कि ये पेरेंट से डाटा आ रहा है और चाइल्ड जो है वो शो करवा रहा है। अब मैं एक दफ़ा दोबारा आपको बता देता हूँ, हमारे पास पेरेंट पे डाटा है डी डाटा के अंदर, ये डी ए टी ए के अंदर हमारे पास हाई पड़ा हुआ है। अब ये भेजना था हमने चाइल्ड को, तो चाइल्ड को भेजने के लिए हमने चाइल्ड के ऊपर छोटी सी फंक्शनैलिटी लगाई, उसको बताया इनपुट Decorator के ज़रिए कि ये जो पेरेंट डाटा आएगा, जो वेरिएबल होगा, इसके अंदर जो डाटा होगा वो पेरेंट से आएगा, और फिर इसको हमने शो करवा दिया चाइल्ड के एच टी एम एल पे। तो जब हम डाटा पास करना चाहते हैं चाइल्ड को, तो वो हम उसको एज ए एट्रीब्यूट जो है पास करते हैं, एज ए डायरेक्टिव, आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो इस तरह जो है हम डाटा को पास कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।